Hello students, today we start class 10th math chapter 2 exercise 2.4 question number 2 देखिए, find a cubic polynomial with the sum sum of the product of its zeros taken two at a time and the product of its zeros are as 2 minus 7 minus 14 respectively. आपको बेटा क्वेश्चन में बोला गया है आपको क्यूबिक पॉलिनोमियल बनाना है, आपको sum sum of product and product of zeros दिया गया है। ठीक है, तो सबसे पहले आप लेट करेंगे थ्री ज़ीरोस, तो let alpha beta and gamma are three zeros of cubic polynomial. ठीक है बेटा, तो क्यूबिक पॉलिनोमियल की जो स्टैंडर्ड डेफिन इक्वेशन है a x cube plus b x square plus c x plus d is equal to zero. Okay बेटा, अब हमें जो वो दिए गए हैं सम ऑफ ज़ीरोज़ वो देखेंगे आप, तो सम ऑफ ज़ीरोज़ है बेटा आपके पास माइनस बी बाई ए, तो माइनस बी बाई ए मतलब अल्फ़ा बीटा एंड गामा, इन तीनों का sum minus b by a है, फार्मूला होता है ये आपके पास, तो ये आपको दिया गया है टू। ओके बेटा, मतलब ये जो माइनस है इसको हम बनाने के लिए क्या करेंगे, ठीक है, हमारे पास वो प्लस में दिया गया है ना आपके पास क्या टू, तो यहाँ पे आप माइनस करेंगे क्योंकि माइनस माइनस ये आपके पास क्या हो जाएगा प्लस, मतलब आपके पास जो बी की वैल्यू आई है वो माइनस टू आई है। ओके बेटा, अब आप लेंगे sum of the product of its zeros, वो है बेटा आपके पास सी बाय ए। ओके, तो सी बाय ए आपको जो दिया गया है माइनस सेवन और ये सी बाय ए, ठीक है, यहाँ पे कोई माइनस साइन है तो यही आपके पास सी की वैल्यू हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट आपको दिया गया है प्रोडक्ट ऑफ इट्स ज़ीरोस, तो आप लिखेंगे प्रोडक्ट ऑफ इट्स ज़ीरोस, तो वो है अल्फ़ा बीटा और गामा, वो है आपके पास माइनस डी बाई ए, तो वो दिया गया है आपको माइनस फोर्टीन। ओके बेटा, तो ये है माइनस डी बाई ए। अब आप देख रहे हैं डी के साथ जो फॉर्मूला है आपके पास यहाँ product of zero minus d by a, it means d आपके पास फोर्टीन है, वो माइनस किसका हो जाएगा फार्मूले वाला। ए की वैल्यू सबके नीचे कोई नंबर नहीं है, इट मीन्स ए की वैल्यू जो आपकी आ रही है वो क्या आ रही है, वन आ रही है। ओके बेटा, तो यहाँ पे लेंगे आप ए है हमारे पास वन, बी है हमारे पास माइनस टू एंड सी है हमारे पास माइनस सेवन आ गया, डी आपके पास फोर्टीन आ गया। ओके बेटा, तो नेक्स्ट आपके पास क्यूबिक पॉलिनोमियल है a x cube plus b x square plus c x plus d is equal to zero. तो आप अपनी इक्वेशन बनाएंगे, वन है तो एक्स क्यूब ही रहेगा, माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस सेवन एक्स हो जाएगा क्योंकि हमने सी की वैल्यू डाली, डी की है फोर्टीन, तो ये आपके पास आ गया क्यूबिक पॉलिनोमियल। ओके बेटा, तो सेकंड मेथड जो है इसका वो, वो भी देख लीजिए आप, जो आपको इजी लगे वो आप कर सकते हैं। क्लियर है बेटा? सेकंड मेथड में हमारे पास सीधी जो इक्वेशन होती है फॉर्मूले वाली वो ये होती है, एक्स क्यूब माइनस आप लेते हैं सम ऑफ इट्स ज़ीरोज़, ठीक है बेटा। तो इसके साथ आपके पास एक्स स्क्वायर आता है, माइनस आता है और प्लस आता है सम ऑफ, क्या लिखेंगे, सम ऑफ, सम है ये, sum of product of, product of its zeros, इसके साथ बेटा आपके पास एक्स आता है, क्लियर है बेटा, माइनस होता है आपके पास product of its zeros is equal to zero, ठीक है, यहाँ पे माइनस साइन है आपके पास। अब आप इसकी वैल्यू डालेंगे, सम आपको दिया गया है टू, तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और sum of product of its zeros आपके पास माइनस सेवन है तो माइनस हो जाएगा सेवन, ठीक है। अब आपको प्रोडक्ट ऑफ इट्स ज़ीरोज़ क्या दिया गया है, माइनस फोर्टीन दिया गया है, ठीक है बेटा, बट यहाँ पे भी माइनस है तो वो कितना आ जाएगा, प्लस फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास आंसर आ गया। Okay, thank you.